नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी simple blouse cutting and stitching. तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम एक कपड़े को देखेंगे, ये कपड़ा कितना है। ये हमारा कपड़ा है वो एक मीटर है। तो यहाँ पे देखिए डबल करके रखेंगे पहले, ये डबल है। और यहाँ पे देखिए हम बत्तीस साइज का Blouse बना रहे हैं, तो सोलह इंच पे हम एक निशान लगाएंगे और उसके बाद तीन इंच लेंगे सिलाई के लिए। अब इसके लिए देखिए हमें कपड़े को छोटा बड़ा करना है इस तरीके से। तो जैसे हमारी पीछे की लंबाई है बारह इंच, तो देखिए हमारे पीछे की लंबाई बारह इंच है, तो डेढ़ इंच हम यहाँ पे सिलाई के लिए अलग से लेंगे कपड़ा। और जो भी कपड़ा ज़्यादा है उसको आगे की साइड रखेंगे, इसमें हम देखेंगे डबल तीरा भी लगा लेंगे। तो यहाँ पे आगे की साइड हमारा तीन इंच है। अब कपड़े को हम इस तरीके से डबल करेंगे। अब यहाँ पे लेंगे हम पाँच इंच और आरोमल लेंगे वो लेंगे साढ़े पाँच इंच। और यहाँ से गोलाई, गले की चौड़ाई हम दो इंच की रखेंगे, गले की लंबाई छः इंच और यहाँ पे गोलाई। तो देखिए किसी ने कमेंट किया था कि आप गले को अलग-अलग काटें, तो देखिए यहाँ पे हम गले को अलग-अलग काटेंगे। तो यहाँ पे हम पीछे का अलग काटेंगे और आगे का अलग। ये हमारा पीछे का है, जो छोटा है वो पीछे का है। आधा इंच हम यहाँ पे आरोमल का कटिंग करेंगे और यहाँ पे हमें तीरे का निशान लगाना है तेरह इंच पे। अब देखिए तीरा हमारा ऊपर की साइड ना जाए तो हमने तेरह इंच पे ये बीच में निशान लगाया है। एक इंच हम यहाँ पे लेंगे और टक्स का निशान लगाएंगे हम यहाँ पे साढ़े नौ इंच पे। अब हमें अपना फिटिंग का कपड़ा निकालना है, तो बत्तीस का आधा सोलह, सोलह का आधा आठ इंच, ये हमारा फिटिंग का हो गया। अब चार इंच यहाँ पे लेंगे, आठ इंच का आधा करेंगे तो चार इंच पे आएगी हमारी ये प्लेट। दो इंच की दूरी रखनी है हमें यहाँ पे, दो इंच की दूरी यहाँ पे, और एक निशान हम यहाँ पे लगाएंगे। अब हमें सबसे पहले यहाँ पे तीरे का कटिंग करना है गोलाई में और उसके बाद गला।
यहाँ पे आप आरुमल की कटिंग ज़रूर करें क्योंकि यहाँ से ही झोल आती है आगे की साइड। अब यहाँ पे हम कैंची का कट लगा लेंगे, इससे क्या है दोनों साइड अच्छे से निशान बन जाए। तो हमारे चारों निशान बन गए हैं। अब इसका लगाएंगे हम तीरा, डबल तीरा लगाएंगे। इसको ऐसे करके हमें आधा इंच यहाँ पे कम कर लेंगे, क्योंकि इसमें हम प्लेट डालेंगे ना तो ये तीरा हमें थोड़ा छोटा ही चाहिए। तो ये हमारा नीचे का तीरा है। तो लंबाई हमारी पीछे की बारह इंच है। तो देखें अब हम इसको कैसे बनाएंगे वो आपको बताएंगे। अब यहाँ पे हमारा ये बाजू का कपड़ा बचा हुआ है, तो इसकी जो चौड़ाई है वो है सत्रह इंच। तो यहाँ पे देखिए हमें कपड़े को डबल रखना है इस तरीके से, और यहाँ पे लगाएंगे हम कटिंग का निशान। तो यहाँ पे हमने तीन इंच लिया, इसको हमें ऊपर की साइड इस तरीके से लेके जाना है। तो देखिए हमारे यहाँ पे कपड़े की लंबाई है वो है बीस इंच, तो हम इसको अठारह इंच की बाजू तैयार कर सकते हैं। आधा इंच यहाँ पे जाएगा हमारा सिलाई में, डेढ़ इंच यहाँ पे हम तुरपाई में भी दबा सकते हैं। तो अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताती हूँ।
अब देखिए सबसे पहले हमें इसमें प्लेटें डालनी है। तो जो हमने निशान लगाए थे वो सीधे के साइड लगाए हैं, तो उसी निशान को हम उल्टे की साइड लगा लेंगे, क्योंकि कैंची के तो यहाँ पे कट लगे हुए हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें प्लेटें डालनी है, तो यहाँ पे हम इसको डबल करके आधा इंच लेंगे। आधा इंच लेने के बाद इसको कम करते हुए ऐसे उतारेंगे। यहाँ पे हमने आधा इंच लेना है, कम करते हुए उतारना है। और यहाँ पे हमारी जो नीचे की प्लेट है उसको लेंगे हम एक इंच और इसको भी कम करते हुए उतारेंगे। और यहाँ पे भी हम आधा इंच लेंगे आरोमल की जो प्लेट है, और आधा इंच ही हमें ये जो बगली वाली प्लेट है इसको लेना है। तो सबसे पहले हम ये चारों प्लेटों को डालेंगे। अब देखिए चारों प्लेटें हमने डाल दी। अब हमें इसमें तीरा जोड़ना है। तो जैसे मैंने आपको बताया हम डबल तीरा लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए तीरे को हम इस तरीके से रखेंगे, ऐसे करके।
अब देखिए मैंने नीचे की साइड देखिए डबल तीरा लगा लिया। अब हमें इसी तरीके से अपना दूसरा पल्ला तैयार करना है। अब देखिए हमने यहाँ पे दोनों पल्ला तैयार कर लिए। अब हमें इसमें हुक वाली और काज वाली पट्टी लगानी है। सबसे पहले हम यहाँ पे पीछे का जो गला है उसको काट लें, इसमें से कपड़ा बचेगा तो हम उसको हुक वाली और काज वाली पट्टी लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने गले की चौड़ाई लेनी है 2 इंच, गले की लंबाई लेंगे 10 इंच। और पीछे की प्लेट का निशान हम यहाँ पे लगाएंगे। तो यहाँ पे हमें 5 इंच पे पीछे की प्लेट का निशान लगाना है और कैंची के कट लगा लेंगे। यहाँ पे हमारी पीछे की प्लेट है। अब हमें इसमें आगे के पल्लर जोड़ने हैं। देखिए मैंने यहाँ पे शोल्डर पे सिलाई लगा ली है। अब हमें हुक वाली और काज वाली पट्टी लगानी है। तो जो हमारा गले में से कपड़ा बचा हुआ था इसी में से हम पट्टी को बनाएंगे। अब देखिए एक पट्टी की जो हमारी चौड़ाई है वो है यहाँ पे 2.5 इंच और यहाँ पे हम 1.5 इंच है। अब इसको डबल करके लगाना हमें काज वाली पट्टी को। तो यहाँ पे हमारा ये डबल तीरा है, तो पट्टी को हम इस तरीके से डबल करेंगे। देखिए इस तरीके से नीचे के साइड डबल किया और यहाँ पे रखेंगे हम तीरे के ऊपर।
तो ये हमारी काज वाली पट्टी तैयार है। अब हमें अपनी हुक वाली पट्टी लगानी है। तो सबसे पहले हम इसको ऐसे करके नाप लें, कहीं हमारा ये पल्लर छोटा बड़ा तो नहीं है, क्योंकि तीरा हमारा बराबर आना चाहिए। तो ये बराबर है, कम ज़्यादा अगर हम दबा देंगे ना तो फिर पट्टी को हमें निकालना पड़ेगा, फिर दोबारा से लगाना पड़ेगा, तो इसलिए ये नापना ज़रूरी है। तो देखिए यहाँ पे मेरी काज वाली पट्टी और हुक वाली पट्टी लग के तैयार है। अब हमें इसमें फिटिंग की सिलाई लगा ली है। तो सबसे पहले हम एक सिंपल सी सिलाई लगा लें यहाँ पे। इसको डबल करके दोनों पल्लरों को इस तरीके से मिलाएंगे। तो यहाँ पे हमने एक सिंपल सी सिलाई लगाई है पहले। अब देखिए सिलाई लगाने के बाद अब हम इसमें बाजू लगाएंगे और गले में पाइपिंग लगाएंगे। उसके बाद हम अपने Blouse से नापेंगे कि हमें कितनी इसमें और सिलाई लगानी है या हमारी फिटिंग बराबर है या हम बत्तीस चेस्ट का Blouse बना रहे हैं। तो यहाँ पे हम ऐसे करेंगे इंची टेप को और इस तरीके से खींचेंगे इसको और आठ इंच पे हम निशान लगा लेंगे ये हमारा यहाँ पे हमें फिटिंग की सिलाई लगानी है। इस तरीके से, इस तरीके से हमें सिलाई लगानी है। तो जो भी आसान और सरल तरीका है वो मैंने आपको बता दिया। और जो नीचे की साइड एक कपड़ा है इसको हम अंदर की साइड दबा के तुरपाई कर लेंगे। यहाँ पे हमें अंदर की साइड दबा के इसको तुरपाई करना है। अगर आप पे गले में पाइपिंग लगाना नहीं आता है तो प्लीज़ आप चैनल में देख लें, मैंने बहुत ही आसान और सरल तरीके से गले में पाइपिंग लगाना बताया है। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जो नए लोग हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे क्या है आने वाली जो नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।